अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक newrecipe के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी रिंग samosa बनाने की बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। आप इसे चंद मिनटों में बना सकते हैं। जिस तरह से मुश्किल तरीके हैं उनको बिल्कुल भूल जाइए और आसान तरीके से बहुत ही मज़ेदार से समोसे बनाइए। तो चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होंगे आलू। यहाँ पर मैंने दो अदद आलू लिए थे बड़े साइज़ के, उनको बॉयल कर लिया था और ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है। इसके साथ ही हमने ऐड कर देनी है शिमला मिर्च। यहाँ पर दो कलर की मैंने शिमला मिर्च यूज़ की है, आप चाहें तो कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और तकरीबन मैंने हाफ़ ली थी शिमला मिर्च, उसको कट करके ऐड कर लिया है, छोटा छोटा कट कीजिएगा। साथ इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया। जितने भी वेजिटेबल्स हैं अपने मुताबिक आप ऐड कर सकते हैं। नमक ऐड कर देंगे, साथ इसमें ऐड कर देंगे पिसी हुई लाल मिर्च। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी चाट मसाला, जिससे फ्लेवर बहुत इन्हेंस हो जाता है, चटपटे से समोसे बनेंगे। साथ इसमें ऐड कर देंगे सूखा धनिया, वो भी पिसा हुआ हम इसमें ऐड करेंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी लेमन जूस, जिससे बहुत ही फ्लेवर अच्छा सा आएगा, मज़ेदार सा बनेगा samosa. और साथ इसमें ऐड कर देंगे थ्री टेबल स्पून के बराबर कॉर्नफ्लावर। अच्छी तरह से अब इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं, चाहे तो स्पैचुला की मदद से कर लीजिए, चाहे तो हाथों की मदद से कर लीजिए, बिल्कुल स्मूथ सा हमने इसको बनाना है। samosa बनाने की ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही क्विकली आप ढेरों समोसे बना सकते हैं। और जो न्यू बिगनर्स हैं, फर्स्ट टाइम बनाना चाहते हैं ये रेसिपी, यकीन मानिए वो एक दफ़ा ट्राई करेंगे, बहुत ही परफेक्ट ये रेसिपी बनती है। तो अच्छी तरह से मैं हाथों की मदद से इसे मिक्स कर लूँगी। मिक्सिंग करने के बाद हम इसे साइड पे कर लेंगे और इसके बाद हम डो रेडी करेंगे समोसे की। चाहे तो आप पहले ही बनाकर रख लीजिएगा डो को, उसके बाद ये वाली फिलिंग रेडी कर लीजिएगा। मैदा लिया है दो कप के बराबर, अजवाइन ऐड कर दी है वन टीस्पून, नमक ऐड कर देंगे वन टीस्पून के बराबर ही, और साथ इसमें ऐड कर देंगे घी। मेल्टेड घी आपने यूज़ करना है तकरीबन थ्री टेबल स्पून के बराबर। और इस तरह से हल्का हल्का पहले इसको मिक्स करेंगे। इसके क्रम से बनाएंगे, एक मोम सा हमने बनाना है ताकि बहुत अच्छे से खस्ता से समोसे बने। तो यही टिप होती है, अगर समोसे आपने खस्ता बनाने हो तो एकदम से पहले ही पानी ऐड नहीं करेंगे, बाद में पानी ऐड करते जाएंगे थोड़ा थोड़ा। और अच्छी सी हमने डो गूंद कर रख देनी है तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट का स्टे काफ़ी होता है, उसी दौरान में ये डो बिल्कुल सेट हो जाएगी। उसके बाद हम फटाफट से समोसे रेडी करेंगे। तो जिस तरह से Ramadan में ज़्यादातर टाइम इबादत को दिया जाता है, तो इस तरह की रेसिपीज़ को ट्राई करना चाहिए जो कि बहुत ही कम टाइम लें। तो यहाँ पर देखिए आटा माशाल्लाह से बिल्कुल परफेक्ट मैंने गूंद लिया है और इसको कवर करके रख दूँगी पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के दौरान ही ये बिल्कुल सेट हो गया था। इसको मैंने एक दफ़ा से रोल आउट कर लिया है। दो पार्ट्स में इसको डिवाइड कर लेंगे। इसके हमने बना लेने हैं पेड़े, बड़े-बड़े साइज़ के पेड़े बना लेंगे और हमने रोटी को बेल लेना है पतला सा।
जिस तरह से आम रोटी घर में बनाई जाती है सेम उसी तरह से ही इसको बेलेंगे। कोई भी घी नहीं लगाना, कोई भी लेयर नहीं लगानी, बस इस तरह से हम इसको पतला सा बेल लेते हैं। ज़रा बड़े साइज़ का बेलेंगे क्योंकि हमने इसकी कटिंग भी करनी है। तो इस टाइम पर अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो काइंडली वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। यहाँ पर जो हमने मिक्सचर रेडी किया है पोटैटोज़ का वो इस तरह से रखते जाएंगे और पतला पतला सा हमने स्प्रेड कर देना है, एक लेयर सी दे देंगे एक रोटी के ऊपर। तो अगर आपको इसको स्प्रेड करने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आ रही हो तो हाथों पर ऑयल लगा लीजिएगा, क्योंकि कॉर्नफ्लोर ऐड किया है तो थोड़ी सी जो डो है वो सख्त हो जाती है। तो हाथों पर ऑयल लगा लीजिएगा, जिसकी मदद से बहुत ही ईजीली ये सारा मिक्सचर स्प्रेड हो जाएगा। तो कॉर्नर्स पर भी हम लगा देंगे, इसका कोई भी पार्ट हमने वेस्ट नहीं करना। यहाँ पर दूसरी रोटी को भी मैंने बेल कर रख लिया था और दो पेड़े बनाए थे, दोनों ही रोटियों को पहले ही बेल लीजिएगा और इस तरह से ऊपर डाल देंगे। अच्छी तरह से सेट कर लेंगे और हल्का हल्का साइड्स को प्रेस कर देंगे। उसके बाद हमने इसकी कटिंग करनी है। तो कटिंग करने के लिए पिज़्ज़ा कटर यूज़ करेंगे और तकरीबन एक डेढ़ इंच के फासले से इसको यूँ इस तरह से कट करते जाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आपने पिज़्ज़ा कटर की मदद से ही इसकी कटिंग करनी है, नाइफ़ की मदद से आसानी से ये कट हो जाते हैं। तो यहाँ पर स्ट्रिप्स की कटिंग हो चुकी है। अब इसका ये लास्ट वाला पार्ट मैंने उठाया है और इस तरह से उठाने के बाद हमने इसको करना है ट्विस्ट। हल्का सा ट्विस्ट करेंगे इसको और ये जो इसके एजिस हैं इनको हमने बाइंड कर लेना है। कोई भी पानी स्लरी कुछ भी नहीं लगाएंगे, बस हल्का सा दबाएंगे तो ये हमारे पास एक रिंग समोसे की शेप आ जाएगी। बहुत आसानी के साथ ये समोसे बन जाते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी हमने जो मिड वाले पार्ट्स हैं उनको फर्दर कट करना है, क्योंकि ये स्ट्रिप्स थोड़ी सी बड़ी बड़ी हैं, हमें और ज़्यादा समोसे बनाने हैं। तो दरमियान से एक दफ़ा से दोबारा कट कर लेंगे और इस तरह से कटिंग करने के बाद जो हमारे रिंग्स हैं उनकी शेप बहुत एक्यूरेट बनेगी। हल्का सा स्ट्रेच करेंगे, यानी कि थोड़ा सा इसको आपने दोबारा से खींचना है, ट्विस्ट करना है और दोबारा से इसको इस तरह से हमने बाइंड कर देना है। इसके एजिस को हल्का हल्का प्रेस करेंगे, आसानी के साथ प्रेस हो जाएगा, बाइंड हो जाएगा। इनको जब हम फ्राई करेंगे बहुत ही क्रिस्पी से हमारे ये समोसे रेडी होंगे। इसी तरह से एक और बना लेते हैं। तो जिस तरह से मुख्तलिफ़ रेसिपीज़ ट्राई की जाती हैं समोसे की और एक एक रोटी को बेलना पड़ता है, आप फटाफट से बस एक ही साथ रोटी दो बेलिए और इस तरह से समोसे बना लीजिए। तो माशाल्लाह से चंद ही मिनटों में आप ढेर सारे समोसे बना सकते हैं और बहुत ही क्रिस्पी समोसे बनेंगे। अंदर वाली फिलिंग अंदर ही रहेगी, कॉर्नफ्लोर से उसकी बहुत अच्छे से बाइंडिंग हो चुकी है। चलिए फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। ऑयल को कर लेंगे अच्छे से गर्म और वन बाय वन इनको ऐड करते जाएंगे। अगर आपके पास पैन बड़ा हो तो तकरीबन चार पांच आप इकट्ठे ऐड कीजिए और फटाफट से इनको फ्राई कर लीजिए। बहुत अच्छा सा कलर देंगे इन पे, इस तरह से टर्न करते जाएंगे और बहुत ही एक्यूरेट सा कलर देंगे। जो फ्लेम है पहले ज़्यादा हाई नहीं कीजिएगा, वरना फिर जो अंदर कॉर्नफ्लावर हमने ऐड किया है वो कच्चा रह जाएगा, फिर फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। मीडियम टू लो की तरफ आपने फ्लेम रखनी है और इन्हें फ्राई करते जाएंगे। जो आलू का मिक्सचर हमने रेडी किया था, आप चाहें तो उसमें कोई और वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं। चाहे तो आप उसमें गाजर ऐड कर लीजिए, बंद गोभी ऐड कर लीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर देंगी। यहाँ पर समोसे हमारे रेडी हो चुके हैं, इनको निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं किस कदर ये खस्ता बने हैं, बहुत अच्छा सा कलर आया है और जो इसका खस्तापन है वो देखने में ही नज़र आ रहा है। और जब भी आपने इसकी डो बनानी है उसे घी से बनाइएगा, समोसे बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनते हैं। तो माशाल्लाह से हमारे सारे ये रिंग samosa रेडी हो चुके हैं। इस रमज़ानुल मुबारक में आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।